गुड मॉर्निंग, नमस्कार, सत श्री अकाल, वेलकम टू अग्निजा प्रेप। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं बहुत खुश होंगे। अभी जो है तीन बजकर पंद्रह मिनट का समय, तारीख 21 जून 2021, योगा दिवस। तो यहाँ पे आपको मिलेगा पढ़ने को एवरेज का सवाल अग्निजा कॉम्पिटिटिव एकेडमी की तरफ से। इसके पहले जो कुछ वीडियो आए हैं तो उनको जो है आप देख सकते हैं यूट्यूब चैनल पे, यहाँ पे पड़ा हुआ होगा वो भी। और उसमें जो है कॉन्सेप्ट की हमने बात की है कि क्या-क्या कॉन्सेप्ट होता है, कुछ बेसिक टाइप का कॉन्सेप्ट, बहुत सारे कॉन्सेप्ट रह भी गए हैं तो उनके जो है अलग से वीडियो बनेंगे। ये सवाल बेसिक सवाल है, सारे सवाल वो मिलेंगे जिनको आप जो है इन द माइंड करना होता है, स्मार्टली करना होता है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन को फिलहाल हम यहाँ पे स्किप करते हैं, शुरू करते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू से, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर टू बोलता है पहले सौ धनात्मक पूर्णांक संख्या का औसत क्या है। पहले सौ धनात्मक पूर्णांक यानी कि एक से शुरू होता है, पहला जो सौ धनात्मक पूर्णांक क्या होगा, एक से शुरू होगा और कितना सौ तक जाएगा, एक दो तीन अपना करते करते जो है सौ तक पहुंचेगा, डॉट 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 सौ तक पहुंचेगा, ठीक है। तो आप देख रहे हैं ये लगातार संख्या है, लगातार संख्या है। तो हम बताए थे कि भाई लगातार संख्या का जब आपको औसत निकालना हो तो तरीका होता है बहुत शानदार है, कुछ नहीं करना है, first plus last by two, यानी कि F for first L for last, यहाँ पे पहली बार है तो लिख दे रहे हैं first plus last by two. तो 100 में आप एक जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा माय डियर, 101 हो जाएगा, और 2 से भाग दीजिए तो 101 में 2 से भाग देंगे तो 50.5 हो जाएगा। यहाँ पे आंसर ऑप्शन नंबर दिया है कितना, सी में। आगे चलते हैं, एक से इकहत्तर तक प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत क्या है। हम्म तो देखिए एक से इकहत्तर तक माने प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का औसत, यानी कि कहने का मतलब है कि सवाल जो है एक से शुरू किया है, एक दो तीन चार पाँच एक इकहत्तर तक चला गया ऐसे करते करते, और सबका स्क्वायर का जो औसत होगा तो वो आपसे पूछा है। तो आप पहले खुद बताइए, एक से लेके इकहत्तर तक का पहले आपको औसत का योग अगर पता करेंगे तभी तो आप उसमें इकहत्तर से भाग देंगे और फिर जो है हमारा आंसर आ पाएगा। तो आपको पिछले वीडियो में हम बता चुके हैं, अगर आपको पहले से पता है तो बहुत अच्छी भी बात है कि भाई एवरेज तो अलग बात है, पहले आप यहाँ पे ये जानिए कि जो औसत निकालने का तरीका होता है किसी भी नेचुरल नंबर प्राकृतिक संख्या का, लगातार संख्याओं का योग, औसत नहीं सॉरी, योग निकालने का जो तरीका होता है वर्गों का योग, तो वो होता है n into n plus one into two n plus वन बट्टा में सिक्स, बट्टा में सिक्स, जहाँ पे एन क्या है, जितने संख्या है वो है। जैसे कि एक से शुरू करके इकहत्तर तक गया है तो इकहत्तर कर देंगे, यानी कि एन के जगह पे यहाँ पे हम इकहत्तर लेंगे। देखिए एन के जगह पे इकहत्तर लिखें और ये एन प्लस वन है तो इकहत्तर में एक जोड़ के बहत्तर हो जाएगा, और ये इकहत्तर गुने दो एक सौ बयालीस और एक एक सौ तैंतालीस, तो एक सौ तैंतालीस ऊपर आ गया और नीचे कितना आएगा, छः आएगा। तो ये क्या आया, ये तो अभी हमारा किस चीज़ का फॉर्मूला है, औसत तो ये नहीं आएगा। ऐसा करने पे केवल आपका औसत आने वाला नहीं है, आपको जो है इससे केवल आप ये निकाल पाएंगे कि ये वर्गों का योग इतना है। तो वर्गों का योग हमको नहीं निकालना है, वर्गों का योग का औसत भी तो निकालना है। तो क्या करेंगे, संख्या कितनी है, आप बोलेंगे इकहत्तर है, तो इकहत्तर से भाग मारेंगे, ऐसे इकहत्तर से भाग मारेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, इकहत्तर आके पलट के यहीं पे चला आएगा छः के साथ। तो देखिए इकहत्तर से भाई इकहत्तर कट जाना है, छः से बारह बार में आपका जो है बहत्तर कट जाएगा, छः से बारह बार में बहत्तर कट जाएगा। ये छः ऊपर वाला है, ये छः को मत कंफ्यूज हो जाएगा देख के। तो अब देखिए बारह में एक सौ तैंतालीस से केवल हम जब गुणा कर दें तो वही हो जाएगा इस सवाल का उत्तर। तो बारह में एक सौ तैंतालीस से जब आप गुणा करेंगे तो गुणा पूरा नहीं करना है, देखिए यूनिट डिजिट का इस्तेमाल कीजिए, लास्ट में यहाँ दो है, यहाँ लास्ट में तीन है, दो तीन छः, तो यूनिट डिजिट छः वाला ऑप्शन चुनिए। आप बोलेंगे यहाँ भी छः है, यहाँ भी छः है, दो दो ऑप्शन में छः दे रहा है। तो ऐसा कीजिए कि एक सौ तैंतालीस को क्या हम नहीं लिख सकते हैं ग्यारह गुणे तेरह, जिसमें ग्यारह भी छिपा हुआ है। तो ऐसा ऑप्शन चुनिए दोनों में से जिसमें कि ग्यारह का मल्टीपल हो, क्योंकि दो ऑप्शन यहाँ पे बच रहा है और लास्ट में छः चाहिए। दो ऑप्शन तो ये जो है ऑप्शन नंबर सी और ऑप्शन नंबर डी तो कट ही गया है। तो दो ऑप्शन ऐसा चुनिए जो ग्यारह का मल्टीपल हो। तो ग्यारह का मल्टीपल आप देखेंगे केवल ऑप्शन नंबर बी ही है, दूसरा कोई आपको मिलेगा नहीं। समझ गए बात? तो बस इतना ही आपको जो है करना होता है। तो आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार पे। सौ तक की सभी विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। एक सेकेंड जरा हम इसको पूरा क्लीन कर लें, क्योंकि यहीं पे जो है सारा क्वेश्चन बनाना होगा इस साइड का और इसी पूरा पेज का, तो इसको थोड़ा क्लीन करना जरूरी है। हाँ जी, तो समझ पा रहे हैं कि नहीं जरा ये बताइए, मजा आ रहा है? बोलिए, नहीं आ रहा है? मजा तो लाना पड़ेगा दोस्त, वरना आप समझ सकते हैं दिक्कत की बात है। चौथा नंबर, चौथा नंबर तो बोला है चौथा, हाँ, सौ तक की सभी विषम संख्याओं का औसत क्या होगा।
तो 100 तक की सभी विषम संख्याओं का औसत। तो आप खुद बताइए, एक से शुरू होगा क्योंकि एक विषम संख्या है, शुरुआत कहाँ से होगा, एक से होगा, और 100 तक जाएंगे तो 100 क्या विषम संख्या है? आप बोलेंगे बिल्कुल नहीं है। तो कहाँ तक हम रुक जाएंगे, हम जाके रुक जाएंगे निन्यानवे तक, निन्यानवे तक जाके हम रुक जाएंगे। तो यानी कि एक से लेके निन्यानवे तक की विषम संख्या जितने हैं उनका औसत हमको निकालना है। तो आप देख रहे हैं कि एक तीन पाँच सात ये जो सारा बनेगा, क्योंकि औसत ऐसे ही तो ए, क्या बोलते हैं विषम संख्या यही तो होगा, एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह, ऐसे ही करते करते निन्यानवे तक चला जाएगा। तो आप देखेंगे कि जब आप एक तीन पाँच सात यहाँ पे लिख के जरा आपको हम दिखा देते हैं कि एक तीन पाँच सात नौ ऐसे ही डॉट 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 निन्यानवे तक जो जाएगा, तो उसमें आप देख रहे हैं कि सीरीज बन रहा है, दो दो का सब में जो है हर बार गैप है, हमेशा दो दो का गैप है। तो आपको हम बताए हैं जब सीरीज बने या एपी कह सकते हैं, एपी बने जिसमें डिफरेंस हमेशा सेम हो, तो क्या करेंगे उसमें भी फर्स्ट और लास्ट में जोड़कर भाग दे दें दो से, तो वही हो जाएगा हमारा औसत। तो निन्यानवे और एक, निन्यानवे और एक, सौ बट्टा दो पचास हमारा हो जाएगा यहाँ पे आंसर। तो उम्मीद करते हैं इतना कुछ आप समझ पाए होंगे। अगर नहीं समझ पाए हैं तो वीडियो को जो है थोड़ा सा फिर से एक बार पीछे करके देखिए, बिल्कुल समझ आ जाएगा। बहुत ही प्यार से समझा रहा हूँ मैं, और ये कोई बहुत आसान सब चीज़ है, इसमें कुछ है वही नहीं, बच्चों वाला सब बात है। तो आगे चलते हैं। हाँ, यहाँ पे एक बार और आप सीख लीजिए एक चीज़, बोला है एक से लेकर सौ तक की सभी विषम संख्याओं का औसत, ना यहाँ पे नहीं हो सकता है। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर पांच, सैंतीस लगातार संख्याओं का औसत जो है चौवन है, इन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या क्या होगी वो आपको बताना है। तो देखिए क्या करना है, कुछ नहीं करना है। सैंतीस लगातार विषम संख्या है, यानी कि क्या होगा, शुरुआत कहाँ से होगा, आप बोलेंगे शुरुआत जो है कहीं से कर सकते हैं, उससे हमको मतलब नहीं है। लेकिन जब सैंतीस है और लगातार है और विषम संख्या है तो आप बोलेंगे डिफरेंस यहाँ भी हर बार क्या होगा, दो दो का तो डिफरेंस होगा, क्योंकि विषम संख्या में हमेशा दो का गैप होता है। जैसे भाई एक तीन पाँच सात, ये सब विषम संख्या आप देख रहे हैं, हमेशा दो दो का गैप है हमेशा। अभी आपको हम बताए भी पहले थोड़ा सा। तो यहाँ पे देखिए ये भी कह सकते हैं कि सीरीज बन रहा है, नहीं सीरीज बन रहा है। तो यहाँ पे सीरीज में आपको हम एक चीज और बताए थे कि बीच वाला नंबर भी हम लोग ले सकते हैं, वही हो जाएगा उसका औसत। कब, जब सीरीज बने तब, या फिर लगातार संख्या क्रमांगत जो संख्या बोलते हैं वो बने तब, वो भी क्योंकि एक सीरीज ही है। तो आप देखेंगे सैंतीस संख्या है तो बीच वाला हमारा हो जाएगा उसका क्या, बीच वाला हो जाएगा उसका औसत। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि बीच में जो नंबर आएगा वो क्या होगा, यहाँ पे टोटल संख्या सैंतीस है तो 18 संख्याएं इसके बाईं ओर होंगी और 18 संख्याएं इसके दाईं ओर होंगी। तो बीच में जो संख्या 18 18 36 और एक सैंतीस, यानी कि बीच में जो होगा वो इसका एवरेज होगा। ये तो आपको बता चुके हैं पिछले वीडियो में, नहीं पता है तो देखिए जाके फिर से। तो देखिए यहाँ का जो वैल्यू है वो कितना है my dear, वो चौवन है। वो क्या है, चौवन है। तो आपसे पूछा है, क्या पूछा है, और ये जो, हाँ एक चीज और, ये जो है उन्नीसवां नंबर है, क्योंकि अगर हम बाएं से शुरू करें तो 18 से इस पे आएंगे तो ये उन्नीसवां नंबर होगा, और यहाँ ये पूरा लास्ट है, यानी कि ये क्या है, टोटल नंबर सैंतीस है, तो यहाँ कह सकते हैं कि ये सैंतीसवां नंबर है उस सीरीज का। ठीक है, कह सकते हैं कि नहीं कह सकते हैं, बिल्कुल कह सकते हैं। तो आप देखिए उन्नीस से सीधे हमको क्या पे जाना है, सैंतीस पे जाना है। उन्नीसवें नंबर से सैंतीसवें नंबर से जाना है। क्यों, यहाँ पे बोला है इन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या क्या है, सबसे बड़ी संख्या निकालने के लिए आपको जो है सैंतीस पर नहीं ना जाना पड़ेगा, तो सैंतीस पर आपको आना है। तो देखिए आप एक चीज बताइए, डिफरेंस हमेशा हम अभी तुरंत बात किए कि विषम संख्या में कितना होता है, दो लोगों के बीच में गैप कितना है, दो का है। दो लोग जो हैं तो दोनों के बीच में कितना, दो का गैप है। अगर तीन लोग हो रहे हैं तो कितना, चार का गैप हो रहा है। अरे एक से पांच के बीच में कितना गैप है, तो आप बोलेंगे चार का गैप है। कैसे, एक तीन पाँच, तो यहाँ पे एक, एक ये, दूसरा ये, तीसरा ये, तो तीसरे नंबर पे गए और तीन, तीसरे नंबर से पहले का डिफरेंस निकाले तो चार है। तो यहाँ पे चलिए वो भी आपको समझ नहीं आया तो कोई बात नहीं, आप ये बताइए कि दो लोगों के बीच का अगर हम ऐसे कुछ इसको सर्कल बनाए, जैसे इसको, इसको सर्कल बनाए, तो यहाँ पे आपको पता है कि जो विषम संख्या होती है हर दो घर के बीच में दो का डिफरेंस होता है, गैप होता है। तो यहाँ पे उन्नीसवां घर है और यहाँ पे सैंतीसवां घर पे जाना है आपको, सैंतीसवां घर पे जाना है, तो आपको पता है कि भाई कितना गैप हो रहा है, कितने घरों का गैप हो रहा है, आप बोलेंगे अठारह घर का गैप हो रहा है। तो आपको पता है कि एक घर का जो बराबर है, एक घर जो है दो के बराबर है, तो अठारह जो घर होगा कितने के बराबर होगा, आप बोलेंगे अठारह में दो से गुणा कर देंगे छत्तीस के बराबर होगा, छत्तीस के बराबर होगा। बोलिए तो क्या करेंगे, जो ये चौवन है ये तो जो है कौन सा था, सैंतीस, हाँ ये सो है सैंतीसवां नंबर है, एक सेकेंड, सैंतीस लगातार संख्याओं का औसत चौवन है। इन संख्याओं में सबसे जो है बड़ी संख्या तो ये है उन्नीसवां नंबर, और उसके बाद जो है चौवन ये है, तो इसके बाद एक सेकेंड, तो उन्नीस, हाँ अठारह दूनी छत्तीस, तो यहाँ पे कुछ गड़बड़ लगता है हो रहा है, अठारह दूनी चौंतीस, चौवन छः साठ तीस नब्बे, कैसे हो रहा है, कुछ गड़बड़ लग रहा है। अठारह अठारह छत्तीस, एक सेकेंड, हाँ जी, तो क्वेश्चन नंबर जो है किस पे, पाँच पे आते हैं। देखिए पांचवा सवाल है, सैंतीस लगातार संख्याओं का जो औसत है चौवन है, इन संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या क्या है? तो देखिए सैंतीस जब लगातार संख्या होगा तो आपको हम पहले ही बता चुके हैं कि यहाँ भी एक सीरीज बनेगा। जैसे कि मान लीजिए कि अगर हम इसको सवाल को थोड़ा सा भूल जाइए, जैसे कि एक, दो, तीन, चार, ये सब लगातार संख्या है, तो ये सब भी क्या है, एक सीरीज बन रहा है, क्योंकि डिफरेंस जो है हमेशा क्या है, हमेशा एक है लगातार संख्या में, ठीक है। तो बस यही चीज़ हम आपको यहाँ पे समझाना चाहते हैं। हालांकि इसके बारे में डिटेल में बात की है पिछले वीडियो में, तो आप उसको जाकर देख लीजिए, अच्छा रहेगा आपके लिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम एक चीज़ और बात करें कि जैसे सैंतीस संख्या है तो उसका जो बीच वाला होगा वो होगा उसका एवरेज, और अठारह संख्याएं इधर रहेंगी, अठारह संख्याएं इधर रहेंगी, और बीच में जो संख्या रहेगा वो हो जाएगा इसका एवरेज। यानी कि कह सकते हैं कि इधर से आने पे ये उन्नीसवां संख्या जो है यहाँ पे इसका हो जाएगा एवरेज। और इसको हटा के कह सकते हैं कि भाई चलिए सैंतीसवां संख्या जो है यहाँ पे हमको निकालना है, क्योंकि सैंतीसवां संख्या सबसे बड़ी संख्या होगी। अब देखिए उन्नीसवां संख्या हमारा चौवन है, और आपको पता है कि हर दो संख्या के बीच का जो गैप है, क्योंकि ये तो लगातार संख्या है, तो हर दो संख्या के बीच का जो गैप है वो एक है। भाई लगातार संख्या में यही तो होता है कि एक का गैप वैसे अठारह, उन्नीस, बीस, ये सब लगातार संख्या है, तो क्या एक एक का गैप नहीं हो रहा है? आप बोलेंगे बिल्कुल हो रहा है। तो यहाँ पे एक हर दो संख्या के बीच में एक का गैप है, तो आपको उन्नीस से सैंतीस पे जाना है, यानी कि कितना घर के गैप पे पहुंचना है, आप बोलेंगे अठारह घर का गैप करना है। तो एक घर का वैल्यू एक के बराबर है, तो अठारह घर का वैल्यू कितना के बराबर होगा, अठारह के बराबर होगा। तो चौवन में अठारह जोड़ देंगे तो हमारा हो जाएगा यहाँ पे बहत्तर इसका आंसर। ये हो गया बड़ी संख्या निकालने का तरीका। कल को अगर छोटी संख्या पूछ दिया होता तो अठारह घर पीछे आते, तो यहाँ पे चौवन में से अठारह घट जाता तो छत्तीस हो जाता इस सवाल का उत्तर। कल को बोलेगा कि भाई आप बड़ी संख्या और छोटी संख्या में अंतर निकालिए, तो वो भी कर लेंगे बहुत आसान से, इसको पूरा भी नहीं करना पड़ेगा, ये सब ये पूरा ये सब ड्रामा नहीं करना पड़ेगा, समझ रहे हैं बात। तो उम्मीद करते हैं कि आप जो है समझ पा रहे होंगे, मजा आ रहा होगा आपको। और अब चलते हैं सवाल नंबर कितने पे, सवाल नंबर आपका है छठा। हाँ, नौ लगातार धनात्मक पूर्णांकों का औसत जो है वो है तिरसठ। सबसे बड़े एवं सबसे छोटे पूर्णांक का गुणनफल ज्ञात करें। तो देखिए नौ लगातार है, तो कह सकते हैं कि भाई चार संख्या इधर होगा, लगातार है तो चार संख्या इधर होगा। भाई लगातार संख्या का बात हो रहा है तभी कॉन्सेप्ट लगेगा, दूसरा हर जगह नहीं लगा दीजिएगा। लगातार का बात हो रहा है या फिर एपी लब बन रहा है तब जो है, चाहे फिर डिफरेंस सेम है कह सकते हैं, तब जो है इसका कॉन्सेप्ट यहाँ पे इस्तेमाल होता है कि भाई बीच वाला जो है संख्या है उसका औसत है। देखिए चार संख्याएं इधर होंगी, ऐसे बनाते हैं कि चार संख्याएं इधर होंगी और इसके चार संख्याएं दाहिने ओर होंगी और जो बीच में जो नंबर होगा वही उसका एवरेज होगा। तो अब देखिए बोला है नौ, हाँ नौ संख्या है, तो यहाँ पे ये जो है ये एवरेज जो है इसका तिरसठ है। तो बोला है सबसे बड़े एवं सबसे छोटे पूर्णांक का गुणनफल ज्ञात करें। तो आप खुद बताइए ये तिरसठ है, यहाँ पे अगर चार ही बढ़ेगा क्योंकि सबसे बड़ा कौन होगा, इसके दाहिने ओर वाला होगा, तो तिरसठ और चार सड़सठ यानी कि सबसे बड़ा संख्या सड़सठ है। और यहाँ पे जब आएंगे तो तिरसठ में से चार घटाएंगे क्योंकि सब जो है एक एक का डिफरेंस है, तो तिरस एक चार घर का यहाँ पे गैप निकालना है, तो तिरसठ में से चार यहाँ पे घटेगा तो कितना आ जाएगा उनसठ, क्या तो हाँ उनसठ हो जाएगा। अब देखिए उनसठ और सड़सठ का ही क्या निकालना है, गुणनफल निकालना है, क्योंकि बड़ी सबसे संख्या और सबसे छोटी संख्या का गुणनफल निकालना है। अब देखिए गुना भी पूरा आपको नहीं करना है। देखिए नौ सते तिरसठ, इसका यूनिट डिजिट पकड़े नौ, इसका इकाई का अंक सात, अरे यूनिट डिजिट इकाई का अंक एक होता है, ये नौ है ये सात है, इकाई का अंक नौ और सात में गुणा की क्या आया नौ सते तिरसठ का, हमको तिरसठ से पूरा मतलब नहीं, लास्ट में क्या आएगा इकाई का अंक इसका गुणा करने पे तीन आएगा, तो वही ऑप्शन चुनिए जो लास्ट में तीन देता हो। तो आप इस हिसाब से इसको काट सकते हैं, इसको काट सकते हैं, दो ऑप्शन हमारे पास बच गया जिसके लास्ट में तीन है। अब देखिए ऐसा कीजिए कि आप यहाँ पे डिजिटल सम लगा दिए। डिजिटल सम क्या बोलता है भाई, तो यहाँ पे पाँच नौ चौदह, तो चौदह में दोनों को जोड़िए चार एक पाँच, तो ये छः सात तेरह, तेरह में क्या हो जाएगा तीन एक चार, यानी कि पाँच गुणे चार केवल डिजिट के सम में अब गुना करेंगे हम, बीच में गुना है तो, तो पाँचों के बीस जिसका डिजिटल सम दो दे रहा है, तो डिजिटल सम आप देखेंगे यहाँ पे आठ तीन ग्यारह पाँच सोलह तीन उन्नीस, तो उन्नीस में आप जोड़ेंगे दोनों को तो उन्नीस में नौ एक दस, यानी कि डिजिटल सम तो एक प्लस जीरो एक ही आ रहा है, लेकिन हमको दो चाहिए, तो अब इसको जोड़ेंगे तो नौ से नौ कैंसिल मार देते हैं। अब पाँच तीन आठ तीन ग्यारह, ग्यारह में दोनों को जोड़ेंगे फिर एक एक दो, यहाँ पे डिजिटल सम दो दे रहा है, तो यही हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। तो इतना करना होता है, दिमाग लगाना होता है। डिजिटल सम क्या होता है वो भी हम एक वीडियो में अलग से बताएंगे आपको।
लेकिन फिलहाल इसको जो है समझिए, अगर आप डिजिटल सम का कॉन्सेप्ट यहाँ पे नहीं पकड़ पाए हैं तो कुछ नहीं, आप ऐसा कीजिए कि गुणा करके ही उनसठ में सड़सठ से और आप इसको कर लीजिए, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। क्वेश्चन नंबर भाई सात बोलता है कि चार लगातार सम संख्याएं क्रमशः पी, क्यू, आर और एस बढ़ते क्रम में हैं, तो उनका जो है औसत कितना है, इक्यावन है। पी और एस का गुणनफल क्या है? बहुत ही आसान सवाल, इससे अब आसान सवाल जो जो अभी पढ़ा रहे हैं, इससे आसान सवाल अब आपको जो है देखने को एवरेज में नहीं मिल सकता है। तो देखिए पी क्यू आर एस है, ये चार वो संख्या है, इसको लिखेंगे चाहे नहीं लिखेंगे उससे कोई दिक्कत नहीं है। पी है, फिर क्यू है और फिर आपका आर है और एस है। ये लगातार संख्याएं हैं, लगातार। चलिए खाना बना देते हैं आपके लिए, ऐसे जीरो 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 जीरो, खाना खाने वाला नहीं, जीरो गोलका को हम बोल रहे हैं खाना, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो है औसत कितना है, इक्यावन है। तो लगातार संख्याओं का औसत निकालने के लिए आपको पता है कि बीच वाले को पकड़ते हैं, लेकिन यहाँ पे पंखा फंस रहा है कि दो और दो चार, बीच में है कौन, तो बीच में साहब ये है, ये वाला चीज। तो यहाँ पे इक्यावन इसका जो है वैल्यू दे रखा है। तो पूछा है P और S का गुणनफल, तो भाई लगातार संख्याएं हैं तो ये उससे एक अधिक होगा, तो कितना ये हो जाएगा, आप बोलेंगे कि ये जो है बावन हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, आप बोलेंगे तिरपन हो जाएगा। अब देखिए इक्यावन ये है और ये क्या है, एक सेकेंड क्या बोला है, कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर है। तो यहाँ पे जो होगा इक्यावन एक बावन तो होगा, लेकिन ये वाला जो चीज होगा वो तिरपन होने के बजाय ये क्या हो जाएगा, चौवन हो जाएगा। कैसे, क्योंकि बावन के बाद क्या आएगा, चौवन ही तो आएगा, क्योंकि सम संख्या का बात किया है। अब देखिए ये बावन ये चौवन, तो ये कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा, और ये चीज अड़तालीस हो जाएगा। तो बोला है लगा, हाँ, तो बड़ी P और S का, तो P कितना है अड़तालीस है, S कितना है आप बोलेंगे चौवन है। तो अड़तालीस और चौवन का आपसे क्या पूछ रहा है, गुणनफल पूछ रहा है। तो अड़तालीस में आप क्या कीजिए, चौवन से गुणा कर दीजिए, तो कितना हो जाएगा आठ चौक बत्तीस। लास्ट का अंक दो होना चाहिए, एक ही ऐसा ऑप्शन है जिसके लास्ट में जो है दो दिया है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इस सवाल का उत्तर। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर आठ, बोला है 104 और 148 के बीच की सभी संख्याओं का औसत क्या है। तो देखिए यानी कि वो संख्या 104 से 148 के बीच में वो संख्याएं हैं। क्या बोला है? बीच 104 तथा 148 के बीच की सभी संख्या, यानी कि और सभी सम संख्या का बात किया है, सभी सम संख्या। तो देखिए हम न तो 104 को लेंगे और ना ही 148 को लेंगे। क्यों? क्योंकि 104 और 148 के बीच की संख्या का बात किया है इसलिए। तो देखिए यहाँ पे 104 के बाद सम संख्या क्या होगा? 106 होगा। 148 के तुरंत उसके पहले वाला सम संख्या कौन होगा? तो आप बोलेंगे 146 होगा। दोनों को जोड़ दीजिए क्योंकि फर्स्ट मिल गया, ये वाला 106 जो है फर्स्ट है, ये जो है लास्ट है। तो आपको पता है यहाँ पे दो दो का गैप मिलेगा क्योंकि सम संख्याओं का यहाँ पे सीरीज बन रहा है और सीरीज के सवाल में आपको बता चुके हैं कि first plus last by two जो है दी बेस्ट है। तो first plus last by two करेंगे तो 106 और 146 कितना हो जाएगा मेरे प्यारे साथियों, तो दो सौ बावन हो जाएगा। इसमें दो से भाग मारेंगे 126 हो जाएगा। इस सवाल का उत्तर ऑप्शन नंबर डी में दिया है, ठीक है। तो बस इतना ही करना होता है, ज़्यादा लिखा पढ़ी और माथा पेची सवालों को करने की जरूरत नहीं है, चाहे आप एमटीएस का एग्जाम दे रहा हूँ, सीजीएल का दे रहा हूँ या फिर जीडी का दे रहा हूँ, ठीक है। तो बस चलते हैं अब आगे, क्वेश्चन नंबर नाइन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या बोलता है, जरा थोड़ा सा ऊपर करने दीजिए, इसको मिटाने दीजिए, उसके बाद जो है क्वेश्चन नंबर नाइन पे आएंगे। हाँ जी, तो बोला है 113 से एक सौ उनसठ तक की सभी विषम संख्याओं का औसत क्या है। तो देखिए आप खुद बताइए, 113 से एक सौ उनसठ तक की सभी विषम संख्या, यानी कि शुरुआत कहाँ से होगा my dear, आप बोलेंगे एक, इसको थोड़ा सा मोटा कर लेते हैं पेन को, 113 से शुरुआत होगा, होगा कि नहीं होगा, और जाना कितना तक है, एक सौ उनसठ तक जाना है। तो 113 से एक सौ उनसठ तक की सभी विषम संख्याओं, यानी कि सम वाले को छोड़ देना है, क्योंकि यहाँ पे विषम संख्याओं का बात किया है, यानी कि संख्या जो है कुछ इस तरीके का होगा, यहाँ पे सीरीज बनता हुआ नजर आएगा अगर आप पूरा लिखते हैं तो, कि 113, 115, 117 and so on dot dot dot, ये चला जाएगा एक सौ उनसठ तक। तो यहाँ पे आप देखेंगे फिर से गैप दो दो का है, और ऐसे भी विषम संख्या का जो सीरीज है तो गैप दो दो का बनेगा। तो first plus last by two यहाँ भी हम जो है कर देंगे, इस टाइप का जब भी सवाल आए तो first plus last by two, तो 113 और एक सौ उनसठ जोड़िए, तो पहले 100 इसका लीजिए और 100 इसका लीजिए। जोड़ने का भी तरीका होता है, ऐसा नहीं कि बस जोड़ने लगे लिखने लगे पूरा बच्चों सा। तो 100 और 100 200, उनसठ और 13 आपका हो जाएगा 72, तो 272, दो से भाग मारेंगे 136 हो जाएगा इस सवाल का उत्तर, ठीक है।
तो बस इतना ही करना होता है। चलते हैं, हाँ सवाल में इसमें थोड़ा सा ऑप्शन ए दे दिया है, लेकिन ऑप्शन जो होगा वो डी होगा। चलते हैं आगे। इकतालीस क्रमागत विषम संख्याओं का औसत उनचास है, सबसे बड़ी संख्या क्या है? तो फिर से यहाँ वही बात कि भाई बीस संख्याएं इधर होंगी क्योंकि क्रमागत संख्या का बात किया है, और बीस संख्याएं इसके दाहिने ओर होंगी। तो भाई यहाँ पे जो संख्या है उसका जो वैल्यू दिया है वो कितना दिया है, यहाँ पे वो उनचास दे दिया है। कितना? उनचास दे दिया है, ठीक है। तो बोला है सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या। आप देखेंगे इकतालीस संख्याएं हैं तो 20 20 40 इकतालीस, यानी कि इसके बाद 20 संख्याएं होंगी, इसके बाद 20 संख्याएं होगी। और यहाँ पे एक चीज और बात किया है विषम संख्या का, फिर से, फिर से क्या चीज का, विषम संख्या का, यानी कि दो दो का गैप होगा, दो घर के बीच में एक दो का गैप होगा। तो फिर से यहाँ पे हमको जाना है 20 घर आगे जाना है, तो एक दो घर के बीच में 20 का गैप है, तो 20 घर के बीच में कितने का गैप होगा, आप देख लीजिए दो घर के बीच में 20 का गैप है, तो यहाँ पे 20 घर के गैप में कितना, 40 का हो जाएगा गैप। तो यहाँ पे 40 जो है जोड़ देंगे, क्योंकि यहाँ पे हमको क्या जाना है, बड़ी संख्या निकालना है, तो सबसे बड़ी संख्या इधर होगा ना, तो इसमें 40 जो है जोड़ देंगे, तो उनचास प्लस चालीस नवासी हो जाएगा इस सवाल का उत्तर। तो उम्मीद है देखिए समझ गए होंगे, नहीं समझे हैं तो थोड़ा सा वीडियो को फिर से देखिए, बहुत ही आसान है, हलवा है, बहुत ही लल्लू है इस टाइप का सवाल, इसमें जो है कुछ जान वगैरह है वो नहीं। फिर से जरा इसको बता देते हैं, देखिए इसको थोड़ा सा मिटाते हैं, फिर से इसको बता देते हैं, कई लोग कंफ्यूज हो रहे होंगे। तो देखिए जी, जैसे कि इकतालीस संख्याएं हैं, तो इकतालीस में बीस संख्याएं इसके बाईं ओर होंगी और बीस संख्याएं इसके दाईं ओर होंगी, और यहाँ पे जो वाला नंबर है ये दिया है हमारा उनचास। चूंकि संख्याएं विषम संख्याएं हैं तो क्या होगा, आपको पता है कि भाई हर विषम संख्याओं का जो लगातार अगर हम लिखें तो दो घर के बीच में जो गैप होता है वो दो का होता है, तो दो घर के बीच में दो का गैप होता है, तो बीस घर के बीच में कितना का गैप होगा, आप बोलेंगे बीस में दो से गुणा कर दीजिए चालीस का गैप होगा। तो बीस दूनी चालीस, यानी कि उन, और आगे बढ़ना है, आगे बढ़ना है, बड़ा वाला नंबर चाहिए तो आगे बढ़ना है, तो उनचालीस, उनचास में चालीस जोड़ देंगे तो नवासी हो जाएगा इस सवाल का उत्तर। अगर कहता कि आप सबसे छोटी संख्या ज्ञात कीजिए तो क्या करते, बीस दूनी चालीस, यानी कि उनचास में से चालीस घटा देते तो नौ हो जाता इस सवाल का उत्तर, छोटी संख्या सबसे अगर पूछा तब। तो बस इतना ही करना होता है। चलिए जी आगे चलें, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर बारह पे आते हैं, इसको मिटाते हैं, मिटा दे इसको, ठीक है। बोला है यदि लगातार सम संख्याओं का औसत 107 है तो सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें। लगातार चौदह हाँ चौदह लगातार सम संख्याओं का औसत जो है 107 है तो सबसे छोटी संख्या आपको क्या होगा वो ज्ञात करके और जो है बता देना है। एक सेकेंड, इसके पहले सवाल ग्यारह नंबर ये सवाल छूट रहा है, उसको भी कर ही लेते हैं। चौवालीस क्रमागत विषम संख्याओं का औसत 144 है तो सबसे बड़ी संख्या कौन है? तो चौवालीस क्रमागत, तो देखिए फिर क्रमागत का बात किया है, यानी कि लगातार का बात किया है, तो ये ऐसे हम कह सकते हैं कि भाई यहाँ पे ऐसे अगर होगा और ये ऐसे, तो 20 नंबर इधर होंगे, नहीं 21 नंबर होंगे, 21 नंबर इधर होंगे, 21 नंबर इधर होंगे, और बीच में दो दो नंबर आएगा, उन दोनों में को जोड़कर और दो से भाग दिया गया होगा। यानी कि कह सकते हैं कि यहाँ पे बाईसवां और तेईसवां नंबर को जो है जोड़ के और दो से भाग दिया गया होगा। आप बोलेंगे हाँ जी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे इन बाईसवां और तेईसवां का इसको अभी हटाइए, ये जो वैल्यू है बीच वाला वो कितना है, आप बोलेंगे एक सौ चौवालीस है, एक सौ चौवालीस है। लेकिन यहाँ पे विषम संख्या का बात किया है तो सब संख्या विषम ही होगा, यानी कि इसका अगला वाला जो संख्या होगा वो कितना होगा, आप बोलेंगे 145 होगा, 145 होगा। अब देखिए ये 21 संख्या इधर होंगी और यहाँ पे क्या है बाईसवां और तेईसवां का जो है जोड़ है, तो हम कह सकते हैं कि ये जो 145 है वो क्या है, तो वो है यहाँ पे 21 और इधर हम्म हाँ अगर हम एक आगे बढ़ें तो वो है हमारा तेईसवां नंबर, ठीक है। और यहाँ पे अगर एक पीछे बढ़ते तो वो होता है हमारा बाईसवां नंबर। तो 144 में एक आगे बढ़े तो 145 हमारा आ गया क्या, तेईसवां नंबर। अब लेकिन हमको क्या करना है, 44 नंबर टोटल है, टोटल 44 गो नंबर है, हमको क्या करना है, सबसे बड़ी संख्या निकालना है, यानी कि 23 से सीधे 44 पे आना है, चौवालीसवें नंबर पे आना है। अरे भाई तेईसवां नंबर है, चौवालीसवें नंबर पे आना है। तो आप देखिए कितने का गैप है, आप बोलेंगे 21 घर का गैप है, तो एक घर के बीच में दो का गैप है, तो यहाँ पे 21 घर के बीच में 21 में दो से गुणा कर देंगे 42 हो जाएगा यहाँ पे क्या जो अंतर आएगा वो। तो यहाँ पे 145 में 42 जोड़ेंगे तो एक सौ सतासी हो जाएगा यहाँ पे आंसर। तो बस इतना ही करना होता है, ठीक है। चलते हैं आगे, इसको करते हैं क्लीन।
क्वेश्चन नंबर चौ बारह आप अपने से खुद से कीजिए, अच्छा कि हम बता ही देते हैं। यदि चौदह लगातार सम संख्याओं का औसत 107 है तो सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें। चौदह लगातार सम संख्याओं का औसत 107 है तो सबसे छोटी संख्या ज्ञात करें। तो देखिए जी, चौदह लगातार है और सम संख्या है तो उनका औसत आप कह सकते हैं कि यानी कि इसके बाईं ओर छः होगा और इसके दाईं ओर भी छः होगा, तो छः छः बारह, और ये सातवां प्लस आठवां का जोड़ और दो से भाग दिया होगा। ये सब पहले बता चुके हैं, अगर आपको नहीं समझ आ रहा तो वो वीडियो आप पूरा देखिए। तो सातवां प्लस आठवां का जोड़ और दो से भाग देके ये कितना एक सौ क्या बोला है, हाँ एक सौ सात लाया है, कर सकते हैं। तो इसके बाद जो नंबर होगा यानी कि आठवां नंबर होगा वो कितना होगा, तो आप बोलेंगे उसमें एक जोड़ेंगे तो वो हो जाएगा हमारा एक सौ आठ हो जाएगा। और यहाँ पे एक सौ, हाँ एक सौ आठ जो है कौन सा नंबर है, वो आठवां नंबर है, लेकिन टोटल नंबर कितने हैं, चौदह है। तो आठवें नंबर से चौदहवें नंबर पे जाना है, यानी कि कितने घर का गैप है, आप बोलेंगे छह घर का गैप है। तो दो घरों के बीच में जो गैप आ रहा है वो यहाँ पे चूंकि इवेन नंबर है, सम संख्या है, सम संख्या है, तो दो घरों के बीच में इवेन नंबर हो या ऑड नंबर हो, दो का गैप होता है। तो यहाँ पे छह घरों के बीच में छह दूनी बारह का गैप होगा, तो एक सौ आठ क्या यहाँ पे बोला है, फाइंड दी स्मॉलेस्ट नंबर। हाँ, तो एक सौ आठ में से क्या करेंगे, बारह घटा देंगे, क्योंकि यहाँ पे स्मॉलेस्ट नंबर पूछा है, सबसे छोटी संख्या पूछा है। तो एक सौ आठ में से आप बारह घटाएंगे तो आपका, सॉरी एक सौ आठ यहाँ पे नहीं करेंगे तब, क्योंकि आप बड़ी ओर भाग रहे हैं। यहाँ पे एक सौ सात में से इसको सातवीं नंबर पे आ जाइए आप और एक सौ छः कर लीजिए, तो एक सौ छः में से आप बारह घटाएंगे तो चौरानवे हो जाएगा इस सवाल का उत्तर। तो ऐसे बस करना होता है। आप इस वीडियो को जो है फिर से देख सकते हैं, थोड़ा सा यहाँ पे आपको हो सकता है कंफ्यूजन हो, ठीक है। तो बस चलते हैं आगे, अगर नहीं कंफ्यूजन है एक ही बार में समझ आ जा रहा है तो बहुत बढ़िया बात है। क्वेश्चन नंबर तेरह, यदि अड़तीस लगातार सम संख्याओं का औसत एक सौ सड़सठ है तो सबसे छोटी और सबसे बड़ी संख्या का योग ज्ञात करें। तो देखिए यहाँ तो सवाल पहली बात की आपको भुलवाने का कोशिश किया है। कैसे, अड़तीस लगातार हो या कितना भी लगातार हो, जब लगातार बोल दिया, लगातार जहां बोल दिया ये लगातार, तो बस हम पकड़ लें कि यहाँ पे फर्स्ट प्लस लास्ट वाला कॉन्सेप्ट लग सकता है क्या चीज करने के लिए, एवरेज निकालने के लिए। तो कह सकते हैं कि भाई first plus last by two जो है वो एक सौ सड़सठ है। तो यहाँ पे क्या है, सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या, तो फर्स्ट प्लस लास्ट बाई हम बराबर नहीं कर सकते हैं कि यहाँ जाके गुना हो जाएगा तो तीन सौ चौंतीस हो जाएगा हमारा यहाँ पे आंसर। और फर्स्ट प्लस लास्ट मतलब क्या है, फर्स्ट जो है सबसे छोटी संख्या है और लास्ट प्लस लास्ट का मतलब क्या है, वो सबसे बड़ी संख्या है। यही ना होता है, सबसे बड़ी संख्या लास्ट वाला होगा और सबसे छोटी संख्या फर्स्ट वाला होगा। तो बस यहाँ से तीन सौ चौंतीस ही हो जाएगा हमारा आंसर। यहाँ पे अड़तीस दे दे, एक सौ अड़तीस दे दे, दो हजार अड़तीस दे दे, उससे कोई मतलब हमको है हुई नहीं, ठीक है। बस चलते हैं आगे, इसको थोड़ा हम कर लें क्लीन। आप खुद से क्वेश्चन नंबर चौदह को तब तक कीजिए ट्राई, ओके। तो चलिए हम आते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पे। प्रथम बारह सौ चौंतीस यहाँ पे डैश है, संख्याओं का औसत बारह सौ चौंतीस के बराबर है। आपको हम पहले बता चुके हैं इस टाइप का सवाल। देखिए एक बार फिर से समझ लीजिए, इस टाइप का जब भी सवाल आए तो आप एक बार भूल अगर जाएंगे तो पहले क्या कीजिए, जैसे दो चार छः सम संख्या है, प्रथम तीन सम संख्या है, क्या है प्रथम तीन है, यहाँ भी प्रथम का बात किया है, तो प्रथम तीन सम संख्याओं का जो औसत होगा छः चार दस दो बारह, बारह बट्टा तीन यानी कि चार हमारा हो जा रहा है औसत। आप देख रहे हैं कि प्रथम तीन का औसत हम लिए हैं, तीन प्रथम तीन सम संख्याओं का औसत लिए हैं, तो एक बढ़ के चार हो जा रहा है। हमेशा यही होगा, जब भी सम संख्या का बात करेंगे उसमें एक जोड़ देंगे, और जब विषम संख्या का औसत का बात करेंगे, प्रथम हम बोल रहे हैं प्रथम, तो जब भी प्रथम मान लीजिए कि प्रथम 105 विषम संख्याओं का औसत क्या होगा, तो 105 ही हो जाएगा। प्रथम 105 सम संख्याओं का औसत क्या होगा, तो सम संख्याओं में एक जोड़ देते हैं 106 हो जाएगा। कहेगा प्रथम 2000 सम संख्याओं का औसत क्या होगा, तो 2000 में एक जोड़ देंगे, क्योंकि यहाँ पे प्रथम 100 सम संख्या बोला है, तो 2000 में एक जोड़ेंगे तो 2001। कहेगा प्रथम 2009 विषम संख्याओं का औसत क्या होगा, तो यहाँ पे विषम है, प्रथम भी है, प्रथम 2009 है, तो यहाँ पे 2009 यहाँ पे हो जाएगा ज्यों का त्यों आंसर। तो विषम में ज्यों का त्यों रह जाता है आंसर, और सम संख्या में एक उसमें जोड़ देते हैं। तो बस चलते हैं अब आगे क्वेश्चन नंबर 15 पे। तो बोला है यहाँ, तो प्रथम 101 डैश संख्याओं का औसत 102 होगा। तो बोल ही दिए कि एक हमेशा जुड़ता है, तो यहाँ पे सम संख्या जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया है, हिंदी में इसको इवन नंबर को हिंदी में सम संख्या ही बोलते हैं। अब देखिए, यदि 29 लगातार सम संख्याओं का औसत 446 है तो पहली और अंतिम संख्या के बीच अंतर ज्ञात कीजिए।
देखिए कुछ नहीं करना है, उनतीस लगातार है और लगातार है तो कह सकते हैं कि भाई चौदह नंबर इस संख्या के जो एवरेज है, एवरेज के बाईं ओर चौदह होगा और इसके दाईं ओर भी चौदह होगा। तो हमको क्या करना है, सबसे जो बड़ी संख्या है फर्स्ट वाला और जो सबसे लास्ट वाला संख्या है उसी का जो क्या है, क्या निकालना है उसका, इसको जरा क्लीन करके फिर से लिखते हैं जरा आपके लिए, थोड़ा सा यहाँ पे समझ में अच्छा क्लैरिटी देना है आपको। इस टाइप के सवाल आप कई तरह के नमूने लगा के करते रहते हैं, आपसे जो है इस तरीके को अपनाइएगा। तो देखिए जी, प्रथम हाँ चौदह कितना है, एक सेकेंड, हम्म यदि उनतीस लगातार सम संख्याओं का औसत जो है चार सौ छियालीस है तो कह सकते हैं कि भाई फर्स्ट और लास्ट का यहाँ पे जो है अंतर हमसे तो पूछ रहा है, फर्स्ट एंड लास्ट नंबर साहब बोल भी दिया है, find difference between first and last number. और जो एवरेज है वो आपको पता है कि भाई बीच में होगा, क्योंकि यहाँ पे सम संख्या का बात किया है और उनतीस दिया है, तो बहुत अच्छी बात है कि इसके बाईं ओर संख्या चौदह नंबर होगा, इसके दाईं ओर भी चौदह नंबर होगा। तो आप देख सकते हैं कि अगर इसको हम पहला नंबर माने तो ये उनतीसवां नंबर होगा और इन्हीं दोनों के जो गैप हैं उनको जो है हमको बताना है। तो आप देख सकते हैं कि भाई दो घरों के बीच में सम संख्या हो या फिर विषम संख्या हो, जो डिफरेंस रहता है वो दो रहता है। तो एक से उनतीस जाने में जो डिफरेंस होगा वो पहले कितना घर है, एक से उनतीस जाने में आप बोलेंगे अट्ठाईस घर है, तो अट्ठाईस में क्या करेंगे, दो से कर देंगे गुणा, तो हमारा हो जाएगा छप्पन यहाँ पे आंसर। तो बस इतना ही आपको जो है करना होता है। बाकी आप देख सकते हैं कि ये जो चार सौ छियालीस था, इस डाटा का हमने कोई इस्तेमाल यहाँ पे नहीं किया, फालतू का वहाँ पे दिया है। तो चलिए जी आगे, क्वेश्चन नंबर सत्रह, एक समूह की सात लगातार सम संख्याओं का योग पाँच सौ बत्तीस है। इसी समूह की पहली चार सम संख्याओं का औसत क्या है? तो देखिए कुछ नहीं करना है, सवाल बहुत आसान है, इजी है, एकदम हलवा है, आप इसको रगड़ कर फेंक देंगे जब भी आपके एग्जाम में आए, चाहे वो डी जी डी हो या एम टी एस हो, कुछ भी हो, सी जी एल हो, सी पी ओ हो। तो देखिए तो बोला है हाँ, एक समूह की सात लगातार सम संख्याओं का योग पाँच सौ बत्तीस है, इसी समूह की पहली चार सम संख्याओं का औसत पूछा है क्या होगा। तो पहले आप खुद बताइए, योग अगर पाँच सौ बत्तीस है, योग पाँच सौ बत्तीस है और कितने जो है संख्याएं हैं, तो आप बोलेंगे संख्याएं सात हैं, तो जो औसत आएगा कह सकते हैं कि सात सत्ते उनचास, फिर यहाँ पे तीन बचा उनचास, हाँ उनचास और चार, हाँ चार बचा, तो चार के साथ दो उतरा तो सात छह बयालीस, यानी कि छिहत्तर जो है इसका एवरेज है। कब? जब सात संख्याएं हैं तब। यहाँ पे गोल गोल पार के आपको बता ही देते हैं, जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात संख्याएं हैं तो इनका जो एवरेज है, जो बीच वाला है वो कितना है जी, छिहत्तर है, छिहत्तर। तो बोला है तो पहली नहीं, क्या बोला है, इस समूह की पहली चार सम संख्याओं का औसत क्या होगा। तो देखिए ये तो छिहत्तर है और जो समूह की सात लगातार सम संख्याओं का योग 532 है, समूह की सात लगातार सम संख्याओं का योग जो है 532 है, यानी कि कह सकते हैं कि जो समूह में सातों संख्या है वो सम है, तो कह सकते हैं कि ये अगर छिहत्तर है तो ये जो है कितना चौहत्तर होगा, होगा, ये कितना होगा, ये बहत्तर होगा, ये कितना होगा, ये बोलेंगे सत्तर होगा, तभी ना होगा ऐसे। हमको चार ही संख्या का औसत निकालना है, तो एक दो तीन चार यहाँ से यहाँ तक का निकालना है, तो बीच वाला ले लीजिए यहाँ पे ऑप्शन, तो बहत्तर प्लस चौहत्तर जोड़ देंगे तो सत्तर सत्तर एक सौ चालीस होता है, चार और दो छः, तो एक सौ चालीस प्लस छः एक सौ छियालीस तिहत्तर हो जाएगा, दो से भाग मार देंगे हो जाएगा इसका आंसर एक सौ छियालीस बट्टा दो तिहत्तर हो जाएगा इसका आंसर। समझे कि नहीं? सवाल बहुत अच्छा है, समझने की बस फिर है, थोड़ा सा फिर से देख लीजिएगा वीडियो को, ठीक है, आप ही को बोल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर आते हैं अठारह पे, बोला है सौ और दो सौ के बीच के सभी संख्याओं का औसत क्या है जो तेरह से विभाज्य हों। तो देखिए जी, यानी कि संख्या सौ और दो सौ के बीच में वैसा संख्या का औसत निकालना है जो तेरह से विभाजित हो। तो आप यहाँ समझ सकते हैं तेरह से विभाजित होने वाला सीरीज बन जाएगा। कैसे? तो सौ तो लेंगे नहीं क्योंकि ये तो ऐसा ही एक्सक्लूड कर दिया है, सौ और दो सौ के बीच में लेना है, वैसे भी तेरह से नहीं कटेगा। तो यहाँ पे एक सौ चार जो होगा पहला होगा संख्या, और यहाँ पे दो सौ के बीच में देखिए एक सौ पंचानवे हो जाएगा, फटाक से आप मन में सोच लीजिए हो जाएगा जो तेरह से कटता है। तो आप देखेंगे एक सौ चार है, फिर इसके बाद एक सौ सत्रह, ऐसे ही करते करते एक सौ पंचानवे तक पहुंचेगा, तो एक सीरीज बनेगा जिसका डिफरेंस तेरह है। और जब सीरीज बनता है तो आपको पहले बता चुके हैं कि जब भी ऐसा सवाल आए फर्स्ट को उठाइए, फर्स्ट वाले नंबर का कान पकड़िए और लास्ट वाले नंबर का कान पकड़िए, दोनों को जोड़ दीजिए, दो से भाग दे दीजिए, वही हो जाएगा इसका एवरेज। तो 104 प्लस एक सौ पंचानवे, तो कह सकते हैं कि भाई दो सौ निन्यानवे दो सौ निन्यानवे बट्टा दो तो एक सौ उनचास पॉइंट पाँच हो जाएगा इस सवाल का उत्तर। समझ गए बात? तो बस इतना ही करना होता है और इसमें कुछ करना उरना है नहीं। सारा सवाल जितना भी अभी तक हम बताए हैं या आगे भी कुछ बताएंगे, लगभग सारा सवाल यहाँ पे स्मार्टली इन द माइंड करना होता है। अगर आप इन सारे सवालों को अभी भी लिख के करते हैं तो अब से आदत को सुधारिए और माइंड में कैलकुलेशन और सवाल को सॉल्व करने का आदत डालिए, अगर सच में आपको एग्जाम वगैरह निकालना है तब। अब आते हैं सवाल नंबर उन्नीस पे। यहाँ पे देखेंगे आप कौन, हाँ एक सेकेंड, इसका जो है पहले हम एक ट्रिक बता देते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का बात कर रहे हैं हम, एक इसका ट्रिक बता देते हैं, उसके बाद जो है आप उस ट्रिक को ही याद रख लीजिएगा और सवाल को कीजिएगा सॉल्व। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो संख्या है, संख्या है वो कितना है, नौ है। संख्या जो है वो जो संख्या है नौ है शुरुआत में, फिर उसके बाद निन्यानवे है। देखिए इसका आपको ट्रिक बता देता हूं मैं। देखिए जब भी इस टाइप का सवाल आए तो आप देखिए कि नौ एक बार है, नौ दो बार है, नौ तीन बार, फिर चार बार, पांच बार, ऐसे ही करके करके और नौ यहाँ पर नौ बार हो गया है। तो इसका जो औसत आता है ना, जो इसका औसत आता है उसमें एक से लेकर नौ तक ही संख्याएं होंगी। मतलब जितना ज़्यादा बार यहाँ पे रिपीट लास्ट बार हुआ है नौ, यहाँ पे नौ बार हो गया है, तो एक से लेकर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ जो है ऐसे संख्या में उसका एवरेज में ये सब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ यहाँ पे तक हो जाएगा। तो इसमें क्या है, जीरो नहीं है तो जीरो हो जाएगा इसका आंसर। क्या पूछा है, कौन सा अंक उपस्थित नहीं है, तो उपस्थित कौन नहीं है, जीरो नहीं है, तो जीरो हो जाएगा हमारा आंसर। अगर आपको समझिए एक बार और कि जैसे कि नौ यहाँ पे एक बार, फिर दो बार यहाँ पे करके और फिर यहाँ पे तीन बार दे दिया होता, और यहाँ पे एक और लेते हैं कि चार बार यहाँ पे फिर एक बार, ठीक है। और इसका कहता है कि एवरेज में कौन सा नंबर नहीं होगा, तो पहली बात कि कितना बार मैक्सिमम रिपीट हुआ है नौ, तो आप बोलेंगे चार बार हुआ है, तो इसके औसत में चार ही संख्याएं होंगी। कैसे, एक दो तीन और चार, बाकी कोई भी संख्या इसमें नहीं हो सकता है। ये है इसका औसत निकालने का तरीका। ये सब आखिर आता कैसे है, ये सब आखिर आता कैसे है, तो आता ऐसे है कि जब आप इसको जोड़ेंगे और भाग देंगे नौ से, तो देखिए ये नौ है, पहले हम चलिए आपको जोड़ना बताते हैं। ये नौ है, ये है निन्यानवे, इसमें डबल नौ है, ठीक है, ये है आपका ट्रिपल नाइन। ऐसे ही करते करते आप देखेंगे कि आप इसमें एक सेकेंड, हाँ तो चलिए यहाँ पे अगर आप नौ बार है तो नौ बार तक जाएंगे तो क्या होगा ना कि नौ बार तक ऐसे करते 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 गए तो क्या करेंगे, संख्या क्या गो है, नौ बार है, क्या है कि नौ एक बार नौ दो बार सब करते करते नौ गो संख्या हो गया है, तो नौ से भाग मारे क्या है कि औसत निकालना है। तो आप देखिए ये कटेगा तो एक आएगा, यहाँ पे कटेगा तो ग्यारह हो जाएगा, ये कटेगा तो एक सौ ग्यारह हो जाएगा, ये कटेगा तो चार बार ग्यारह, मतलब जितना बार नौ है उतना बार एक एक यहाँ पे मिलता जाएगा। और सबको आप जोड़ेंगे तो लास्ट में क्या आएगा, लास्ट में हमेशा जो है ये इसके लास्ट में जो है नौ आएगा, क्योंकि नौ बार है। अरे भाई ऐसे ऐसे करते करते एकदम एक एक जो है नीचे भी एक एक, फिर ऐसे एक सौ ग्यारह है करके, फिर यहाँ पे ग्यारह है, फिर एक है, ऊपर भी पूरा मतलब नौ बार तक होते गया है। तो क्या होगा, नौ ही तो आएगा लास्ट में, और इसके बाद जो है संख्याएं कम होती जाएंगी, तो नौ आठ सात पाँच छः इधर मतलब ऐसे जो लिखे हैं वैसे हो जाएगा। तो इसलिए यहाँ पे जो आंसर होगा उसमें जीरो नहीं है, तो वो हो जाएगा इस सवाल का उत्तर। और एक सेकेंड थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक होता हुआ नजर आ रहा है, जैसे यहाँ पे नौ तीन ही बार किया होता, तीन ही बार तक आपको लिख के पूछा होता कि इसका जो है एवरेज कितना होगा या फिर इसके एवरेज में कौन सी संख्या उपस्थित नहीं होगी। अगर इस टाइप का सवाल आपसे पूछ लिया होता तो क्या करते हैं वो भी आप देख लीजिए। जैसे नौ एक बार, फिर नौ दो बार, फिर नौ तीन बार, और इसका आपको एवरेज पूछा है। तो देखिए तीन से भाग मारेंगे क्योंकि तीन संख्या है। अब देखिए तीन तिया नौ, तैतीस तिया निन्यानवे, यहाँ पे तीन से इसको कटाएंगे तो क्या हो जाएगा तीन सौ तैंतीस, तीन सौ तैंतीस। तो देखिए सबको जब जोड़ेंगे तो तीन तीन छः तीन नौ, लास्ट में नौ आएगा। तो यहाँ पे ये जो है इसको करने का तरीका हुआ, ऐसे करेंगे इस टाइप के सवालों को हल। वैसा जो भी बोलेगा सबको जितने भी संख्या है तीन से भाग मार देंगे, रिपीट है तो बस उतना कर देना है। हालांकि ये जो तरीका है ये सबसे दी बेस्ट है। अगर आप नौ नौ ऐसे करके आता है तो बस ऐसा ही याद रख सकते हैं, अगर आपको याद रख सकते हैं तो। चलते हैं आगे, क्वेश्चन नंबर बीस। आंखों में काफी नींद है फिर भी जो है ये क्लास आपके नाम कुर्बान करता हुआ। तो देखिए यहाँ पे एक एक बार है, दो दो बार है, तीन तीन बार है, चार चार बार, ये भी अजीब सा सवाल है। अगर आप ये देखें तो ये जो है बिल्कुल डर जाएंगे आप। तो एक एक बार यहाँ पे मतलब सात बार गया है, सात सात बार गया है, इसका आपको एवरेज पूछ दिया है। अंकगणितीय माध्य का मतलब क्या हुआ, एवरेज हुआ, अरिथमेटिक मीन भी बोलते हैं एवरेज को।
तो हम इसका एक शॉर्ट ट्रिक आपको बता चुके हैं, वो आता कैसे है वो भी बता चुके हैं। इसका जो फॉर्मूला है two n plus one by three, जहाँ पे एन क्या है, सबसे जो बड़ी संख्या है यहाँ पे वो यहाँ पे रखेंगे, तो दो गुणे सात प्लस वन बट्टा में तीन, तो सात दूनी चौदह एक पंद्रह बट्टा में तीन, यानी कि पाँच हो जाएगा इस सवाल का उत्तर। समझ गए आप? तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पे। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए जैसा बोलता है, इस टाइप का सवाल थोड़ा सा एमटीएस में इससे थोड़ा सा हल्का ही आया है, पूरा भर भर के हर शिफ्ट में लगभग पूछा गया है। थोड़ा सा यहाँ पे क्वेश्चन को मैंने ट्विस्ट किया हुआ है और यहाँ पे वाई जो डाल दिया हूँ वही थोड़ा सा इरिटेटिंग हो सकता है कुछ बच्चों के लिए। तो चलिए क्वेश्चन को करते हैं सॉल्व बिना किसी देर के, हालांकि देर तो काफ़ी हो ही गया है, एक सेकेंड। हम्म चलिए बोला है बीस मापन एक्स वन एक्स टू ऐसे ही करके एक्स बीस तक गया है का औसत वाई है, तब एक्स वन माइनस एक सौ एक, फिर एक्स टू माइनस एक सौ एक, फिर एक्स थ्री माइनस एक सौ एक, यानी कि क्या आपको दिख नहीं रहा है कि जो है जितनी भी संख्याएं हैं ये अगर एक्स वन से लेके एक्स से एक्स वन से लेके एक्स बीस तक संख्याएं अगर हैं तो अगर आप देखा जाए तो यहाँ पे क्या किया है, बाद में फिर एक्स वन में भी एक सौ एक घटा दिया है, एक्स टू में भी एक सौ एक घटा दिया है, सब में से सब संख्या में से एक सौ एक घटा दिया है। तो कह सकते हैं कि भाई एवरेज में भी हमारा एक सौ एक घट जाएगा। ये हम बात पहले ही बता चुके हैं कि किसी भी पूरी संख्या में अगर आप किसी भी नंबर से जोड़ते हैं, किसी भी नंबर से गुणा करते हैं या फिर भाग देते हैं तो एवरेज में भी वही चीज़ होगा, यानी कि सब में कुछ जोड़ रहे हैं तो सब में जोड़ रहे हैं तो एवरेज में भी उतना जुट जाएगा। अगर सब संख्या में पाँच से भाग दे रहे हैं तो एवरेज में भी पाँच से भाग हो जाएगा। तो यहाँ पे सिंपली सब में से एक सौ एक घट रहा है तो हमारा जो एवरेज था, औसत जो था वाई था, तो वाई में से भी एक सौ एक घट जाएगा और बिना पेन चलाए इसका हो जाएगा उत्तर ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, बस इतना ही करना होता है। एक सौ छब्बीस संख्याओं का औसत नौ सौ इक्यावन है। यदि प्रत्येक संख्या को 0.2 से गुणा किया जाए और 3.6 में जोड़ दिया जाए तो संख्याओं के नए सेट का औसत क्या होगा? तो देखिए बहुत ही अच्छा और हलवा सवाल है यहाँ पे। देखिए जी, संख्याओं का नया औसत तो नौ सौ इक्यावन है, नौ सौ इक्यावन है, तो क्या किया है 0.2 से गुणा किया है, तो आप औसत में भी क्या कीजिए 0.2 से गुणा कर दीजिए और 3.6 में जोड़ दिया जाए, तो यहाँ पे जो आंसर आएगा उसमें 3.6 जोड़ दीजिए आप। तो देखिए नौ सौ इक्यावन में आप पॉइंट दो से पहले गुणा करके देख लीजिए, दो एकम दो, पंचानवे दूनी एक सौ नब्बे, तो यहाँ पे एक सौ नब्बे पॉइंट दो और फिर इसमें क्या करना है थ्री पॉइंट छः को जोड़ देना है, तो थ्री पॉइंट छः इसमें जोड़ेंगे तो यहाँ पे छः दो आठ, ये तीन, ये नौ, ये एक, तो एक सौ तिरानवे पॉइंट आठ हो जाएगा इस सवाल का उत्तर। तो बस इतना ही करना होता है। हम क्या किए, बोला है सभी संख्या में प्रत्येक संख्या को 0.2 से गुणा किया जाता है, तो हम भी जो एवरेज था उसमें 0.2 से गुणा कर दिए। और बोला है प्रत्येक संख्या में 3.6 को जोड़ भी दिया जाता है, तो हम भी 3.6 को इसमें गुणा करने के बाद जोड़ दिए, तो हमारा हो जाएगा एक सौ तिरानवे पॉइंट आठ आंसर। अभी आपको हम बताएं कि जैसा जो प्रत्येक संख्या में होता है वही ऑपरेशन एवरेज में भी होता है, ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। तो इस वीडियो को फिलहाल इतना ही पे विराम देता हूँ, और सेशन कैसा लगा आप जो है कमेंट करके बताएंगे। इसके बाद और भी जो सवाल हैं, क्वेश्चन बहुत सारा है फिलहाल तो, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, और कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल भी जो कि काफ़ी जिनका पैटर्न आ रहा है फिलहाल, जिनका ट्रेंड काफ़ी अच्छा आ रहा है, S S C G L mains में भी काफ़ी अच्छे अच्छे और नए नए सवाल जो है पूछे गए हैं, इस बार भी, पिछले बार भी पूछे गए थे, तो उन सवालों को भी हम यहाँ पे डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care. और हाँ, कमेंट में जरूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा, समझ में कितना आया कितना नहीं आया, तो वहाँ पे जो है हम सुधार करेंगे, क्योंकि टीचिंग इज my passion. और ये जो है, जो चीज़ इंसान को अगर रहता है कि भाई वो एकदम उसको जो है मन से लगा रहता है, तो उसके पास अगर कोई कमी आती भी है, देखता है कि मेरे पास ये कमियां हो रही हैं, तो उसको जो है सुधार करता है। तो आप भी लोग भी बताइए कि हम कहाँ कमी कर रहे हैं, आपको समझाने में अगर कहीं कमी कर रहे हैं तो उस पर जो है हम वर्क करेंगे, सुधार करेंगे उसको। अपने हिसाब से अगर कोई कमी हो रहा है तो वो तो हमको पता ही है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care.